Welcome to Gopal study point. दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल गोपाल स्टडी पॉइंट में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन के सब टॉपिक प्राकृतिक आपदा प्रबंधन, नेचुरल डिजास्टर मैनेजमेंट का। दोस्तों ये टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है और दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है सहायक अध्यापक परीक्षा में पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन से 10 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और दोस्तों इस टॉपिक से 1 से 2 नंबर के क्वेश्चंस बनते हैं। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए और अपनी तैयारी को और बेहतर बनाइए। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन ठीक वीडियो के नीचे दिया है, जो कि लाल बटन है, उसको आप प्रेस करेंगे तो वो बटन भूरे रंग का हो जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ उसके एक घंटे का निशान आएगा, उस घंटे के निशान को प्रेस करेंगे तो आपका जो नोटिफिकेशन है वो ऑन हो जाएगा। और दोस्तों आपको मेरे जो भी मैं अपलोड करता हूं, जो भी डेली अपलोड्स होते हैं वीडियो के, उसकी सूचना आपको बिना किसी रुकावट के सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का जो टॉपिक है प्राकृतिक आपदा प्रबंधन। और दोस्तों इस टॉपिक से हमने कुछ चुनिंदा क्वेश्चंस लिए हैं जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। जैसा कि क्वेश्चन नंबर वन दिया है, क्वेश्चन नंबर वन में दिया है दोस्तों, उत्पत्ति एवं प्रकृति के आधार पर आपदा के दो भाग कौन से हैं? तो कौन से दो भाग होते हैं? तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि जो प्राकृतिक या आपदा प्रबंधन है उसे हम इस तरह से, आपदा को इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि प्राकृतिक जनित या फिर मानव जनित, प्राकृतिक जनित या मानव जनित जो अप्रत्याशित या दुष्प्रभाव वाली चरम घटनाएं या प्रकोप होता है उसको हम आपदा कहते हैं। और दोस्तों ये दो प्रकार की होती है, जिसमें हमारी एक आपदा होती है प्राकृतिक आपदा और दूसरी आपदा होती है मानवीय आपदा। जैसा कि मैंने अभी बताया है कि प्राकृतिक जनित और दूसरी होती है मानव जनित। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का जो आंसर बनता है वो बनता है दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड, और थर्ड में दिया है वन और टू दोनों, यानी कि वन भी सही है हमारा और टू भी हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फुकुशिमा, फुकुशिमा परमाणु आपदा किस देश में घटित हुई थी? तो दोस्तों ये फुकुशिमा जो आपदा घटित हुई थी ये घटित हुई थी दोस्तों जापान में। ये घटित हुई थी कौन से देश में? जापान में। और दोस्तों जापान के विषय में मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो घटना हुई थी वो 11 मार्च 2011 को फुकुशिमा संयंत्र में, एक संयंत्र था जो कि फुकुशिमा जिसका नाम था, उसमें घटना घटित हुई थी और ये सुनामी लहरों के के द्वारा, सुनामी लहरों के द्वारा घटित हुई थी। और दोस्तों इस संयंत्र में जो परमाणु दुर्घटना में रेडिएशन डैमेज हुआ था, वो जो उनका जो लेवल होता है सेवन, वो माना गया था। तो इस तरह से इतनी जानकारी हमें इस क्वेश्चन से मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत में आपदा के निवारण से संबंधित आपदा प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष आया? तो दोस्तों काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर वन, और ऑप्शन नंबर वन में दिया है 2004 में। तो आपदा के निवारण से संबंधित आपदा प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष आया था? तो ये आया था दोस्तों 2004 में। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बाढ़ से प्रभावित है? तो चार ऑप्शन दिए हैं दोस्तों, बाढ़ से प्रभावित राज्य हमें बताने हैं। तो नॉर्मली अभी हम देखेंगे दोस्तों कि इसमें बिहार जो है वो भी हमारा, जो बिहार का जो क्षेत्र है वो भी हमारा क्या है, बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र है। और नेक्स्ट ऑप्शन टू में दिया है उड़ीसा, उड़ीसा भी हमारा बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र है। असम, असम भी हमारा बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र है। और नेक्स्ट नंबर दिया है छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ भी हमारा बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र है। तो इस तरह से दोस्तों हमारे ये सभी जो राज्य हैं वो सभी बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र हैं। तो इसलिए जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, जिसमें दिया है ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भूकंप में, भूकंप निम्न में से किसके कारण आता है? जो भूकंप का जो रीजन है वो हमें बताना है कि भूकंप आने का क्या कारण हो सकता है, किस कारण से भूकंप आता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड, और ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया है उपयुक्त दोनों, उपर्युक्त दोनों, जिसमें एक प्राकृतिक कारण होता है जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही ब्रीफ दिया था, और दूसरा मानव निर्मित कारण। तो दोनों कारण हो सकते हैं, जिसमें या तो प्राकृतिक जनित या फिर मानव जनित। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भूकंप का मापन निम्न में से किस यंत्र से किया जाता है? बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों option number third, Richter scale. Richter scale पर मापन किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किससे साफ मौसम बनने में मदद मिलती है? किससे साफ मौसम बनने में मदद मिलती है? तो क्वेश्चन नंबर जो सेवन है, सेवन का दोस्तों राइट आंसर है option number two. Option number क्या है दोस्तों? ऑप्शन नंबर तो इस तरह से दोस्तों इसका राइट आंसर हुआ ऑप्शन नंबर टू, जो कि प्रति चक्रवात है। क्या है दोस्तों? प्रति चक्रवात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कितने प्रकार का ज्वालामुखी उद्गार होता है? कितने प्रकार का जो ज्वालामुखी उद्गार होता है वो दोस्तों हमें बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number third, option number third. और थर्ड में दो प्रकार का होता है, जिसमें एक, एक प्रकृति होती है विस्फोटी केंद्रीय उद्गार की और दूसरी होती है दरारी लावा उद्गार की। क्या होता है, एक में विस्फोटी केंद्रीय उद्गार होता है, दूसरा दरारी लावा उद्गार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत के किस हिस्से में घाघरा, गंडक, कोसी, सोन व तिस्ता नदियों के अधिप्रभाव से बाढ़ आती है? तो दोस्तों ये जो नदियों के नाम दिए गए हैं, अक्सर इन नदियों से, इन नदियों से बाढ़ आती है और जो इनसे प्रभावित क्षेत्र हैं वो हमें बताना है कि कौन से जो बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र हैं जिनमें घाघरा, गंडक, कोसी, सोन, तिस्ता आदि नदियों से अधिप्रभाव से बाढ़ आती है। तो दोस्तों इनका जो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों पूर्वी भारत में, पूर्वी भारत में, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा वन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भूकंप की तीव्रता मापने का यंत्र है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कई बार यूपी TET, CTET और सभी में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसमें दिया है दोस्तों भूकंप की तीव्रता मापने का यंत्र है, अथवा या किस तरह से पूछा जाता है भूकंप की तीव्रता मापने के यंत्र को क्या कहते हैं। तो यंत्र को क्या कहते हैं, उस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट का हमें नाम बताना है। तो टेन का जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ जो कि ऑप्शन नंबर टू दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगेन ये भी हमारा TET, CTET और बाकी परीक्षाओं में पूछा गया है। तो दोस्तों ये सहायक अध्यापक परीक्षा के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाता है इसको। तो ये इसमें पूछा गया है भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के कारण हुई थी, कौन सी गैस थी जिसके कारण भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। तो दोस्तों इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि भोपाल गैस त्रासदी मिथाइल आइसोसाइनेट गैस के कारण घटित हुई थी और यह एक विषैली गैस होती है जिससे मानव का तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। तो इसका जो राइट आंसर हुआ दोस्तों मिथाइल आइसोसाइनेट, जो कि ऑप्शन नंबर फोर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रिएक्टर पैमाने से किसकी तीव्रता नापी जाती है। जो खाली स्थान दिया है उसमें बताना है कि रिएक्टर पैमाने से, रिएक्टर स्केल से किसकी तीव्रता मापी जाती है। तो दोस्तों ट्वेल्व का जो हमारा राइट आंसर होगा वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू। ऑप्शन नंबर टू में बहुत बार आपको बताया गया है कि भूकंप की जो तीव्रता है वो रिएक्टर स्केल पर मापी जाती है और रिएक्टर स्केल पर जो मापी जाती है उसको मापने का जो सूटेबल इंस्ट्रूमेंट है, जो यंत्र है, उसको सिस्मोग्राफ कहते हैं। दो तीन बातें हैं दोस्तों, ये आपको याद रखनी है और अक्सर परीक्षा में बार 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 इन्हीं क्वेश्चंस को पूछा जाता है, इसलिए इन चीज़ों को रिवाइज़ करते रहिए। चीज़ों को रिवाइज जितना करेंगे उतनी ही चीज़ें आपकी अच्छी याद होगी और काफ़ी देर के लिए आपकी मेमोरी में फिट हो जाएगी और जिससे कि आप अपने क्वेश्चन को कभी भी गलत नहीं करेंगे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि थर्टीन नंबर का क्वेश्चन है, भूकंप मापा जाता है। तो भूकंप मापा जाता है, अगेन दोस्तों इसको घुमा करके क्वेश्चन पूछ लिया गया है, तो ये किस में मापा जाएगा, जैसा कि हमने अभी बताया था दोस्तों। तो थर्टीन का जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, रिएक्टर पैमाने पर। रिएक्टर पैमाने पर जैसा कि इसमें भी पूछा गया है, तो इस तरह से हमें याद रखना है, रिएक्टर पैमाना या रिएक्टर स्केल बोलिए, बात एक ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इतिहास में पहली बार दुर्घटना हुई। तो इतिहास में जो पहली बार दुर्घटना हुई थी तो वो दोस्तों कब हुई थी, जो कि परमाणु दुर्घटना। एक्चुअली इतिहास में पहली बार या पहली परमाणु दुर्घटना, इसमें पूछा गया है पहली परमाणु दुर्घटना। तो पहली परमाणु जो दुर्घटना हुई थी वो हुई थी दोस्तों, राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, 6 अगस्त 1945 को। और दोस्तों इसके विषय में मैं आपको बताना चाहूँगा कि अमेरिका ने, जो अमेरिका कंट्री है, अमेरिका ने विश्व युद्ध के दौरान, विश्व युद्ध के दौरान जो वर्ल्ड वार हुआ था उसके दौरान 6 तथा 9 अगस्त, तो कभी-कभी पर यहाँ पर 9 अगस्त भी दे दिया जाता है, 9 अगस्त 1945 भी दे दिया जाएगा तो भी सही है, और यदि 6 अगस्त 1945 दिया है तब भी वो सही है। क्योंकि मैं इसका रीजन बताता हूँ आपको, क्योंकि अमेरिका ने विश्व युद्ध के दौरान 6 अगस्त 1945 को तथा 9 अगस्त 1945 को जापान के दो शहरों, जिसमें एक था हिरोशिमा और दूसरा था दोस्तों नागासाकी, पर परमाणु बम गिराकर इन्हें समाप्त कर दिया था। और दोस्तों इन परमाणु बमों से धूल व धुएं के जो बादल 18 किलोमीटर की ऊंचाई तक बन गए थे। और दोस्तों इसमें सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, यदि एग्जामिनर, एग्जामिनर और गहराई में यदि क्वेश्चन पूछा जाए तो हिरोशिमा पर गिराए गए, हिरोशिमा जो, उसका जो शहर था उस पर जो गिराए गए बम था उसका जो नाम था वो क्या था, वो नाम था little boy, little boy, little boy नाम का बम था, परमाणु बम जो कि हिरोशिमा पर गिराया गया था। और दो दूसरा बम था जो कि नागासाकी पर गिराया गया था, उस बम का नाम था दोस्तों फैटमैन। क्या था दोस्तों? फैटमैन। तो ये हमें याद रखना है और उतनी इन्फॉर्मेशन इस क्वेश्चन से बनती है जो कि हमें याद रखनी है। Next question and the last question of this video है दोस्तों, क्या है दोस्तों? इसमें दिया है दोस्तों भूकंप की तरंगों को निरूपित करता है। भूकंप की तरंगों को निरूपित करता है तो कौन सा, यानी कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट करता है, जो कि ऑप्शन में दिए हैं दोस्तों चार ऑप्शन, सिस्मोग्राफ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, टामोग्राफ और पॉलीग्राफ। तो इसमें दोस्तों भूकंप से रिलेटेड यदि क्वेश्चंस आया है तो वो आता है सिस्मोग्राफ के अंतर्गत। तो भूकंप की तरंगों को जो निरूपित करता है वो करता है सिस्मोग्राफ। तो इस तरह से दोस्तों हमने 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस टॉपिक से, जो कि हमारा नेचुरल डिजास्टर मैनेजमेंट, प्राकृतिक आपदा संपादन प्रबंधन से कंप्लीट किए हैं। और आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और यदि ये आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए। दोस्तों लाइक करने से आपका कुछ भी, एक भी पैसा खर्च नहीं होता है, जस्ट लाइक करने से हमारा मोरल डेवलप होता है और इससे हम नेक्स्ट वीडियो को और अच्छी बनाने की कोशिश करते हैं, जिससे कि आपको और बेहतर मिल सके और अपनी आपकी तैयारी और अच्छी तरह से हो सके। दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जो कि एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, और साथ के साथ एक जो घंटे का निशान बनकर आएगा उसको भी प्रेस कीजिए, सो that आपको मेरे वीडियो के डेली अपडेट्स, जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं उसकी सूचना आपको सबसे पहले मिलेगी, वो भी बिना किसी सर्च के और बिना किसी खर्च के। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।